Eklavya model residential school में TGT की वैकेंसी निकली है। पहले पीजीटी की वैकेंसी निकली थी और कल आप लोगों ने एक नोटिफिकेशन देखा होगा, वेबसाइट पर अपडेट किया गया था। यहाँ पर आप लोगों को अपडेशन जो है वो दिख रहा होगा। यहाँ EMRS के लिए जो है पीजीटी के बाद TGT का भी नोटिफिकेशन निकला है और नोटिफिकेशन निकालने के बाद सिलेबस भी उन्होंने डाल दिया है। सिलेबस भी आप लोगों के सामने उपलब्ध है। TGT की साढ़े पाँच हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज हैं। आप लोग अलग अलग सब्जेक्ट के लिए अलग अलग सिलेबस देख सकते हैं। मैं आप लोगों को इस पूरी वीडियो में कंप्लीट सिलेबस बताने वाला हूं, आपके सभी विषयों का कैसे आप लोगों को डाउनलोड करना है और कैसे कैसे आप लोगों को एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है। अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ ये जो लाइन चल रही है न्यूज फ्लैश पर, यहाँ आप लोगों को नोटिफिकेशन आएगा, नोटिफिकेशन के बाद सिलेबस आ जाएगा और सिलेबस पर जब आप लोग क्लिक करोगे ये सिलेबस आ जाएगा। सिलेबस जो है ये है। सिलेबस से पहले मैं आप लोगों को एग्जाम पैटर्न बता देता हूँ। इसका एग्जाम पैटर्न TGT के लिए है कि आप लोगों को डेढ़ सौ नंबर का जो है वो आप लोगों का पेपर होगा, एक सौ बीस नंबर का जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और एक लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट होगा आप लोगों का तीस नंबर का। इसमें आप लोगों को यहाँ लैंग्वेज जो आप लोगों का एक सौ बीस नंबर का है उसके पांच भाग हैं। पेपर वन पार्ट पार्ट वन जो है वो आप लोगों का जनरल अवेयरनेस का है, जो दस नंबर दस प्रश्न होंगे और दस नंबर होंगे इसके लिए, ठीक है। तीन घंटे का आप लोगों का पेपर होगा पूरा ही, एक सौ बीस नंबर और एक सौ तीस नंबर कुल मिलाकर के आप लोगों का तीन घंटे का पेपर होगा, जिनमें से जो है दस प्रश्न आपके जो है वो रहेंगे जनरल अवेयरनेस के। रीजनिंग एबिलिटी आप लोगों की दस नंबर की रहेगी, नौ दस ही प्रश्न होंगे। नॉलेज ऑफ आईसीटी दस प्रश्न दस नंबर, टीचिंग एप्टीट्यूड दस प्रश्न दस नंबर इसके भी होंगे। और अस्सी नंबर जो है आप लोगों का जो सब्जेक्ट होगा, डोमेन सब्जेक्ट आप लोगों का जो भी होगा, अस्सी नंबर उसके रहेंगे। उसमें से अस्सी प्रश्न में से पैंसठ नंबर जो है वो आपके रहेंगे। पैंसठ नंबर जो है आप लोगों का सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो आप लोगों का दिया गया है उससे, जो कि डिफिकल्टी लेवल आपका ग्रेजुएशन होगा। उसके बाद कहा है कि experiential activity based pedagogy and case study based question जो है आप लोगों को वो भी रहेंगे, जो कि दस नंबर, मतलब आप लोगों को दस नंबर की पेडागोजी भी इसमें रहेगी, ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है। पेडागोजी का भी सिलेबस इन्होंने दिया है। इसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है इससे आपको पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। सी और डी मिलाकर के पांच नंबर कहा गया है या पांच प्रश्न कहा गया है। सी और डी में जो है वो केवल फिजिकल एजुकेशन जो टीचर्स होंगे उनके लिए तो जो आप लोगों को खेलो इंडिया फिट इंडिया जो अभियान है उनके अंतर्गत भी प्रश्न रहेंगे। और अगर आप लोग जो नॉर्मल जो फिजिकल एजुकेशन टीचर से अलग जो भी सब्जेक्ट हैं उनके लिए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। कुल मिलाकर के अस्सी नंबर जो है आप लोगों के इसके होंगे और तीस नंबर जो है आप लोगों का सब्जेक्टिव होगा, जिसमें आप लोगों को चालीस परसेंट मार्क्स लाना होगा। और बात करें अब इनके सबके स्पेसिफिक सिलेबस की, तो सिलेबस आप लोगों को यहां पर दिखाई देगा। TGT के लिए जनरल अवेयरनेस का सिलेबस इन्होंने कहा है कि general knowledge and current affair with special emphasis in the field of education. Education को विशेष रूप से ध्यान में रखते हुए आप लोगों को जनरल नॉलेज करंट अफेयर से प्रश्न आएगा। रीजनिंग एबिलिटी को लेकर के कहा पजल एंड सीटिंग अरेंजमेंट है, डेटा सफिशिएंसी है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होंगे आप लोगों को।
ये आप लोगों का रहा। नॉलेज ऑफ आईसीटी से आप लोगों को प्रश्न होंगे जो आप लोगों को कंप्यूटर होगा। कंप्यूटर में क्या पूछा जाएगा, फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, आप लोगों को बेसिक जानकारी कंप्यूटर की होनी चाहिए, उससे प्रश्न बनेंगे। ईमेल क्या होता है, इनपुट क्या है, आउटपुट क्या है, जब हम लोग पढ़ते थे ये सब चीजें आप लोगों ने पढ़ी होंगी। Basic of operating system, operating system क्या होता है, एमएस ऑफिस क्या है, कीबोर्ड क्या है, कीबोर्ड के कुछ शॉर्टकट्स आप लोगों को पूछ लेंगे। Important computer terms and abbreviation जो है वो पूछ लेंगे। कंप्यूटर नेटवर्क होगा, साइबर सिक्योरिटी और इंटरनेट से लेकर के प्रश्न आप लोगों को कुछ पूछ लेंगे, जीमेल ईमेल वगैरह से भी। टीचिंग एप्टीट्यूड को लेकर के आप लोगों को टॉपिक दे दिया गया है कि टीचिंग नेचर जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो पूछ लेंगे। ऑब्जेक्टिव एंड बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या है बच्चों की वो हो गया। लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो पूछ लेंगे। फैक्टर्स अफेक्टिंग टीचिंग पूछ लेंगे। Method of teaching, teaching aids and evaluation system आप लोगों को पूछा पूछा जाएगा, इनसे प्रश्न बनेंगे। और एक्सपेरिमेंटल एक्टिविटी जो होंगी आप लोगों को पेडागोजी बेस पर होंगी, केस स्टडी से प्रश्न होंगे। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से आप लोगों को पांच नंबर का पूछा जाएगा, खेलो इंडिया से पांच नंबर का पूछा जाएगा। और जो आप लोगों को जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश है उनकी बिल्कुल सामान्य सी बातें पूछी जाएंगी। संधि, समास, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, सामान्य अशुद्धियां, अपने आप ही अशुद्ध लिख दिया इन्होंने तो भाई। और वाक्यांशों के लिए जो है वो एक शब्द होगा, मुहावरे लोकोक्तियां से प्रश्न हो जाएगा, अपठित गद्यांश से प्रश्न हो जाएगा। ये आपका सिलेबस हो जाएगा पेपर वन का। जनरल इंग्लिश में आपको वर्ब्स है, टेंसेस है, वॉइस है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है, आर्टिकल्स हैं, कॉम्प्रिहेंशन है, फिल इन द ब्लैंक्स होंगे आप लोगों को, एडवर्ब है, एरर करेक्शन होगा, सेंटेंस रीअरेंजमेंट होगा, अनसीन पैसेज होगा, वोकेबुलरी होगा, एंटोनिम सिनोनिम होगा, ग्रामर होगा, इडियम एंड फ्रेजेस फ्रेजेस जो है ये आप लोगों का होगा, जो 40 नंबर वाला भाग है वो। और जो 80 नंबर का है भाई, 80 नंबर का तो आप लोगों का हर सब्जेक्ट का अलग अलग है, आप लोग इसको जाकर के देख लीजिएगा। हर सब्जेक्ट का इंग्लिश का है, जिस जिसका भी सब्जेक्ट है आप लोगों का यहाँ पर सीरीज में दिए हुए हैं। आप लोग इसको, क्योंकि आपने इस विषय को पढ़ा भी है ध्यान से, तो इसकी विशेष ऐसी वो भी नहीं है बात। और, और कहाँ से डाउनलोड करना है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये जो पट्टी चल रही है, next notification TGTs and hostel warden दिखा रहा है, इसके बाद सिलेबस आ रहा है, syllabus for the post of TGT and hostel warden. तो महत्वपूर्ण जानकारी है, सिलेबस को देखिएगा, तैयारी कीजिएगा। एक इसमें बात यह भी है, TGT और पीजीटी के लिए सेम सिलेबस है, तो आप लोगों को एक साथ दोनों की तैयारी कर सकते हैं। लेवल जो है अप्रोच अलग हो जाएगी, यहाँ ग्रेजुएशन लेवल हो जाएगा। सिलेबस के बारे में ये बात ध्यान रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात यह है, सिलेबस सेम होकर के भी जो है कुछ विषयों का थोड़ा सा अलग है, लेकिन लगभग विषयों का सेम है TGT और पीजीटी का, लेकिन अप्रोच अलग हो जाएगी। आप लोगों को ग्रेजुएशन लेवल के प्रश्न जो है वो पूछे जाएंगे TGT में, और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के जो लगभग यूजीसी नेट में पूछे जाते हैं वो पीजीटी में पूछे जाएंगे। तैयारी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और आप लोगों को व्यवस्थित कक्षाएं जो हैं वो मिल रही होंगी emrs के लिए। मैं भी संस्कृत पढ़ाता हूं, अन्य सभी अध्यापक अपने अपने विषय को पढ़ा रहे हैं, तो इस बार जो है ये नौकरी लेनी ही है। नमस्ते।